Xiaomi 12 Pro जो हाल ही में लॉन्च हुआ है, new leather finish design, Samsung second generation 2K AMOLED display, flagship chipset, Gorilla Glass Victus protection, flagship triple camera setup, super fast charging and many more. दोस्तों आज मैं xiaomi 12 Pro का लेदर ग्रीन कलर का unboxing बताने वाला हूं। मैंने ऑलरेडी पर्पल कलर का डिटेल unboxing और हैंड्स ऑन रिव्यू बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर से देख ले। तो सबसे पहले unboxing से शुरू कर लेते हैं। तो ये है xiaomi 12 Pro का ब्लैक कलर में बॉक्स। बॉक्स के ऊपर फोन की ब्रांडिंग मिल जाती है और साथ में हार्मन कार्डन की भी ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। बॉक्स के साइड में देखें तो रैम स्टोरेज इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और ये हाईएस्ट वेरिएंट है twelve G B RAM, two fifty six G B storage और नीचे डॉल्बी विजन एटमॉस की भी ब्रांडिंग मिल जाती है। बॉक्स के प्लास्टिक रैप को रिमूव कर लेते हैं और दोस्तों ये दूसरा फ़ोन है जो Snapdragon eight gen one flagship chipset के साथ आता है। कल और परसों और दो नए फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं, Realme GT two Pro और iQOO 9 Pro, और दोनों के unboxing और हैंड्स ऑन आपको कल और परसों दोनों मिल जाएंगे। तो सबसे पहले unboxing देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए। अब वापस आ जाते हैं xiaomi 12 Pro के ऊपर। अब बॉक्स लिड को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं तो सबसे पहले कार्डबोर्ड बॉक्स देखने को मिल जाता है। बॉक्स में SIM ejector tool, user manual, warranty card वगैरह मिल जाता है। साथ में क्लियर केस देखने को मिल जाता है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। और ये है xiaomi 12 Pro phone जो लेदर वेरिएंट में है और ये है 120 वोल्ट का बड़ा सा पावर एडाप्टर जो कितने टाइम में फ़ोन को चार्ज करेगा, यानी 0 टू 100% कितने टाइम में चार्ज करेगा वो मैं आगे बताने वाला हूँ, सुन के आप शौक होने वाले हैं। और आखिरी में व्हाइट कलर में type C to A cable मिल जाता है। बस बॉक्स में यही सब कुछ मिल जाता है। फ़ोन के प्लास्टिक रैप को रिमूव कर लेते हैं और बात करते हैं फ़ोन की डिज़ाइन और बिल्ड की। फ़ोन का बैक देखें तो लेदर फिनिश मिल जाता है जो फ़ोन के लुक को बहुत ही प्रीमियम बनाता है। बॉटम में फ़ोन की ब्रांडिंग मिल जाती है और टॉप लेफ्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है और कैमरा मॉड्यूल भी मेटल फिनिश दिया गया है और साथ में सेंसर को सेपरेट शो करने के लिए लाइन भी देखने को मिल जाती है। मॉड्यूल में मेन सेंसर बम्पी दिया गया है, आप साइड से देख सकते हैं। उनका जो बैक है वो साइड से कर्व देखने को मिल जाता है, यानी इन हैंड फील भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। फ़ोन की फ्रेम मेटल की दी गई है, थिकनेस करीब 8.2 mm की मिल जाती है और वेट करीब 204 ग्राम का है, यानी थोड़ा बहुत हैवी है फ़ोन, लेकिन इन हैंड फील तो भी अच्छी मिल जाती है। प्लेसमेंट देखें तो टॉप में IR blaster, secondary noise cancellation mic और टॉप फायरिंग स्पीकर मिल जाता है और वहां पे हार्मन कार्डन का ब्रांडिंग दिया गया है। बॉटम में dual SIM tray, primary microphone, type C port और बॉटम फायरिंग स्पीकर मिल जाता है। और ऐसे फ़ोन में स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं और साउंड हार्मन कार्डन ने ट्यून किया है फोन के अंदर। फोन का फ्रंट देखें तो 6.7 इंच की सेंट्रल पंच होल डिस्प्ले मिल जाती है और डिस्प्ले की साइड स्लाइटली कर्व्ड देखने को मिल जाती है। और ये second generation LTPO AMOLED display है जो 2K resolution के साथ आती है और रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की मिल जाती है। और डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करने के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला और डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करने के लिए गोरिल्ला ग्लास विक्टस का यूज़ हुआ है। वैसे दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ नए लेदर ग्रीन कलर वेरिएंट की डिज़ाइन का unboxing ही बताने वाला था, बाकी ऑलरेडी मैंने detail unboxing hands on upload कर दिया है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर से देख ले। लेकिन तो भी यहाँ पे बाकी के स्पेक्स और बैटरी कितने टाइम में चार्ज होती है वो मैं आगे डिटेल में बताने वाला हूँ। और दोस्तों मैं जल्दी ही xiaomi 12 Pro का डिटेल कैमरा रिव्यू अपलोड करने वाला हूँ, तो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अब फोन में परफॉर्मेंस की बात करें तो स्नैपड्रैगन का एट जेन वन फ्लैगशिप प्रोसेसर मिल जाता है जो फोर एन एम प्लेटफॉर्म पे बना है। फोन में L P D R five RAM मिल जाती है और storage U F S three point one मिल जाता है। फोन में कैमरे की बात करें तो rear facing triple camera setup मिल जाता है, जहां पे प्राइमरी फिफ्टी मेगापिक्सल का Sony M X seven zero seven sensor मिल जाता है जो पहली बार फोन में यूज हुआ है। सेकेंडरी फिफ्टी मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस मिल जाता है और थर्ड फिफ्टी मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाता है। फ्रंट में थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और फोन में एट के वीडियो भी ट्वेंटी फोर एफ पी एस से रिकॉर्ड कर सकते हैं। xiaomi 12 Pro में बैटरी की बात करें तो four thousand six hundred M H की बैटरी मिल जाती है, जिसको चार्ज करने के लिए वन ट्वेंटी वेट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, जो बैटरी को जीरो टू हंड्रेड परसेंट करीब एटीन मिनट्स में ही चार्ज कर देता है। और साथ में फ़ोन में फिफ्टी वेट का वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट भी मिलता है, जो बैटरी को 42 मिनट्स में ही जीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज कर देता है। xiaomi 12 Pro की प्राइस की बात करें तो बेस वेरिएंट की प्राइस इंडियन रुपीस में करीब 55,100 तक होती है और बाकी के वेरिएंट की प्राइस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों मैंने मोटोरोला एज एक्स थर्टी का भी unboxing और हैंड्स ऑन रिव्यू बता दिया है और डिटेल रिव्यू भी अपलोड कर दिया है, जो पहला फ़ोन है जो एट जेन वन पे चलता है और ये सबसे सस्ता फ़ोन है जो एट जेन वन पे चलता है। तो उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी और, और ऊपर कार्ट में भी उसका वीडियो मिल जाएगा, जो ज़रूर से देख ले। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.